नमस्कार, आप सभी का स्वागत है NKP Production में। एक बार फिर से मैं आपको मारवाड़ी कॉलेज के दो नोटिफिकेशन के साथ में आया हूँ। सबसे पहला बात है कि सेमेस्टर सिक्स के जो है फाइनल ईयर के स्टूडेंट है और यूजी सेमेस्टर सिक्स और पीजी सेमेस्टर फोर के जो फी पेमेंट की डिटेल आई वो डिटेल में पूरा फुल डिटेल क्लियर करने वाला हूँ आपको कि इतना पैसा आपको क्यों लिया जा रहा है और आपको फिर एडमिशन फ़ी के लिए कितना लग रहा है। एडमिशन फ़ीस सिर्फ एमएससी का जो है सेमेस्टर सिक्स का जो है और सेमेस्टर फोर के जो है उनका एमएससी के लिए है, उनका सेमेस्टर फ़ी लगता है उसके लिए। उसके बाद जो आपका फ़ी पेमेंट है वो आपको ज़्यादा क्यों लग रहा है, हर या हर सेमेस्टर के मुकाबले इसमें ज़्यादा है, ये मेरा पूरा डिटेल आपको मैं बताऊंगा। सेकंड थिंग आपका है, दूसरा जो नोटिस निकल कर आया है कि आपको एचओडी की ओर से आपको एक इंस्ट्रक्शंस आएगी। आप इंस्ट्रक्शंस एचओडी के लिए वो नोटिस निकाला गया है कि आपको वो कोऑर्डिनेट करे कि आपको विद इन थर्टी जून प्रोजेक्ट को जमा कर देना है, उसके बाद आपका वाइवा होगा। तो सबसे पहला बात हम लोग आते हैं, और उससे पहले मैं रिक्वेस्ट करना चाहूँगा आप सभी से कि NKP Production में आप पहली बार आए हैं तो आप चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। अभी अंत तक वीडियो में बने रहें, आपको सारा डिटेल दिया जा रहा है। डिटेल में मैं आना चाहूँगा कि अभी जो फी पेमेंट जो करने करना है वो फी पेमेंट आया है यूजी सेमेस्टर सिक्स के जितने भी स्टूडेंट हैं, यूजी सेमेस्टर सिक्स जो फाइनल ईयर में है, और पीजी पीजी सेमेस्टर सिक्स में जो एमएससीए में है और पीजी सेमेस्टर फोर जो फाइनल ईयर में है, मतलब कि सारे जो फाइनल ईयर के स्टूडेंट हैं उनको फी पेमेंट करना है। तो सबसे पहला बात आप ये समझ लीजिए कि आपका जो सेमेस्टर फी लगता था जितना, मान लीजिए हम मैं बायोटेक का ही लेता हूँ तो आठ सौ लगता था हर सेमेस्टर में, लेकिन इस बार उन्नीस सौ पचास लग रहा है। क्यों लग रहा है? आपको हर चीज़ में देखेंगे हर डिपार्टमेंट में ये बढ़ा हुआ है। आपको बता दें जो फाइनल डिग्री देना दिया जाता है तो वो आपको रांची यूनिवर्सिटी वाले पैसा चार्ज करते हैं उसके लिए। तो डिग्री जो है आपको बता दें, आपको इस समय अभी डिग्री फी, एग्जाम फी तो आपको ऐड है उसमें, उसमें आपको ऐड कर लें डिग्री फी। उसके बाद प्रोविजनल, जो प्रोविजनल आपका सर्टिफिकेट बनता है उसके लिए भी पैसा लगती है, तो वो जो प्रोविजनल फी हो गई। उसके बाद आपका प्रोजेक्ट फी, जो प्रोजेक्ट फी है सारी को मिला करके आपको ये पेमेंट जो है ज़्यादा इंक्रीज कर गया है। तो इसमें आपको बता दें, इसमें आपको पेमेंट करना ही पड़ेगा, ये ऑनलाइन पेमेंट करना है। आपको बताऊंगा मैं ऑनलाइन पेमेंट आपकी कहाँ से होगा, ये सारा मैं डिटेल अभी आपको बताऊंगा। पेमेंट कहाँ से होगा, नोटिस के बारे में बताऊंगा, नोटिस में क्या क्या डिटेल है आपका, ठीक है। तो ये जो आपका डेट दिया गया है, डेट है आपका नौ से पंद्रह, नौ जून से पंद्रह जून के बीच में आपको यूजी सेमेस्टर सेमेस्टर थ्री और माफ कीजिएगा यूजी सेमेस्टर सिक्स का पेमेंट कर देना है। और आपको बता दें पीजी सेमेस्टर फोर्थ और पीजी सेमेस्टर सिक्स एमसीए का भी पेमेंट कर देना है। अगर इसके बाद आप पंद्रह के बाद लेट करते हैं, पंद्रह तक अगर आप पेमेंट नहीं करते हैं तो आपको मैं बता दूं आपको फिर मौका मिलेगा सत्रह और अठारह, सत्रह अठारह को पेमेंट कर पाइएगा, लेकिन उसमें आपका लेट फाइन लग जाएगा। तो यूजी का कितना दो सौ लेट फाइन लगेगा और पीजी का तीन सौ लेट फाइन लगेगा। तो आप सभी से रिक्वेस्ट होगा कि पंद्रह से पहले अपना अपना पेमेंट कर देंगे। तो आपको बता दें, आपको ये क्लियर होना चाहिए कि आपको सिर्फ एग्जामिनेशन फ़ी नहीं, इसमें आपको तीन तरह की फ़ी ली जा रही है। Examination fee, provisional fee, degree का फ़ी, जो डिग्री आपको मेन रिजल्ट बनेगा वो डिग्री का फ़ी है, और प्रोजेक्ट फ़ी। ये चार फ़ी मिला करके आपका प्रोजेक्ट फाइन को जो है, मतलब कि आपका जो फ़ी है वो इंक्रीज किया है। तो इसको आपको जल्द से जल्द पेमेंट कर लेना है, आपको घबराने की कोई ज़रूरत नहीं। आपको सबसे पहले बात मैं ये बता दूं, हम लोग इसमें ऑब्जेक्शन नहीं कर सकते हैं क्योंकि ये एक बार का नहीं, ये हर साल का है और ये यूजी रांची यूनिवर्सिटी को आपको भेजना ही पड़ेगा वो पैसा। तो आपको बता दें इसमें कोई इंक्रीजमेंट नहीं की गई है। जो पिछले साल में जितना फ़ी लिया गया था वही फ़ी इस बार भी लिया जा रहा है। इससे पिछले का पिछले साल भी जो फ़ी लिया गया था उसमें एक रुपया भी इंक्रीजमेंट नहीं किया गया है। अगर एक रुपया भी इंक्रीजमेंट किया जा रहा था तो उसमें ऑब्जेक्शन हो सकता था, तो लेकिन इसमें ऑब्जेक्शन की कोई बात नहीं है, आपको वो पेमेंट जो आया है वो करना ही पड़ेगा। तो मैं अभी आपको वीडियो में वीडियो में आगे मैं बताऊँगा। सेकेंड जो है आपका नोटिस जो है, सेम फाइनल ईयर के जो स्टूडेंट हैं, यूजी पीजी फाइनल ईयर के स्टूडेंट हैं, उनके लिए है कि आपको प्रोजेक्ट जो है आप तैयार रहेंगे। आपको कोऑर्डिनेटर एचओडी की ओर से आपको एक नोटिस मिलेगी कि आपको कितने तारीख तक आपको जमा कर देना है, क्योंकि मतलब कि तीस तक से पहले आपको जमा कर देना है, क्योंकि आपका जो वाइवा होगा वो उस प्रोजेक्ट के बेसिस पे ही होगा। तो आपको एक प्रोजेक्ट करना ही पड़ता है, वो प्रोजेक्ट आप जमा करेंगे, उसके बाद उसी के थ्रू से आपका वाइवा होगा, वाइवा के लिए भी डेट निकाला जाएगा, ठीक है। तो अभी मैं नोटिस आपको बता देता हूँ। नोटिस के बाद क्या है कि मैं आपको बता दूंगा पेमेंट कैसे करना है। पेमेंट के लिए मैं, नहीं तो मैं आपको बता दूं ये लंबा वीडियो हो जाएगा, इसलिए आपको अभी मैं नोटिस दिखा देता हूँ। उसके बाद मैं एक पेमेंट के लिए अलग से एक वीडियो बना दूंगा कि आपको पेमेंट कहाँ से करना है। तो अंत तक वीडियो के बने रहिएगा। अभी मैं आपको नोटिस बताता हूँ क्या क्या नोटिस निकल के आई है। तो दोस्तों ये जो नोटिस निकल कर आई है ये फ़ी पेमेंट के लिए, आपको जैसे मैंने बताया कि अभी आपको UG semester six, PG semester four और एमसीए सेमेस्टर सिक्स जो फाइनल ईयर स्टूडेंट है उनके लिए ये नोटिस निकल कर आई है। आपको बता दें कि MCA, MBA, MSc biotech जो है इनका सेमेस्टर फ़ी लगेगी। सेमेस्टर फ़ी जो एडमिशन फ़ी लगता है आपका सेमेस्टर एडमिशन फ़ी वो आपको लगेगी। हाँ, तो इसका जो पेमेंट है आपका सौ नौ से लेकर के पंद्रह तारीख तक में कर देना है। और हम आते हैं कि बाकी जितने भी सेमेस्टर सेमेस्टर एग्जामिनेशन फ़ी जो है आपको बता दें, जैसे कि एग्जामिनेशन फ़ी के साथ साथ में आपको लग रहा है, जैसे आपको क्लियरली इसमें दिख रहे होगा, क्लियरली दिख रहा होगा, लिखा हुआ है exam fee plus degree fee plus provisional fee plus project fee, मतलब कि ये सारा फ़ी को मिला करके आपका ये निकाला गया है कि आपको इतना पेमेंट करना है। जैसे कि एमसीए और एमबीए के लिए जो है छब्बीस सौ पेमेंट करना है, एमएससी बायोटेक के लिए सत्ताईस सौ पेमेंट करना है, बीबीए के लिए आपको दो हज़ार तीन सौ पचास फ़ी करना है, पे करना है। इसी तरह से जो है आपका पूरा डिटेल इसमें दिया हुआ है, आप देख लेंगे। जैसे कि बीएससी का है जो है नाइन उन्नीस सौ पचास, एमए का है, एमकॉम का है आपका नॉन प्रैक्टिकल के साथ में बाईस सौ पचास, इस तरह करके आपको बीकॉम का इक्कीस सौ है। ये आपको बता दें इसमें आपको तीन तरह का फ़ी है, तो आपको इसको पेमेंट करना ही है। इसका जो डेट आपको निकाला गया है, डेट आपका नौ से लेकर पंद्रह तक में आपको जमा कर देना है, आपको जमा करनी ही पड़ेगी और ऑनलाइन करना है, तो ये आपको जमा करना है। इसके साथ में आपको बता दें अगर आप पंद्रह तारीख तक जमा नहीं कर पाते हैं तो सोलह को जमा नहीं हो पाएगी। सत्रह और अट्ठारह को क्या करना है, फिर आपको जमा करने का मौका मिलेगा वो लेट फाइन के साथ। लेट फाइन कितना लगने वाला है, तो यूजी के लिए आपको दो सौ लगता है लेट फाइन और पीजी के लिए थ्री तीन सौ। तो उससे अच्छा है लेट फाइन से बचने से अच्छा है नौ तारीख से लेकर पंद्रह तारीख के बीच में आप अपना जमा कर लेंगे। चलिए अब दूसरे नोटिस की ओर आते हैं जो निकल के आया है। ये एचओडी के लिए और कोऑर्डिनेटर के लिए है कि रिक्वेस्टेड टू, ये जो रिक्वेस्ट किया गया है कि अब पीजी और यूजी के जो फाइनल ईयर के स्टूडेंट हैं उनको प्रिपेयर करने के लिए और सबमिशन करने के लिए उनको डेट दिया गया है बीस जून दो हज़ार इक्कीस, मतलब बीस जून से, माफ़ कीजिएगा तीस जून, तीस जून से पहले आपको एचओडी के द्वारा आपका प्रोजेक्ट जो है वो ले लिया जाएगा। उसके बाद कभी भी वाइवा के लिए एग्जामिनेशन का, वाइवा एग्जामिनेशन के लिए जो है डेट अनाउंस कर दी जाएगी, उसके अनुसार आपका वाइवा होगा। ये नोटिस यहाँ तक के लिए है। और आपको बता दें कि पेमेंट कहाँ से करना है वो मैं भी अभी बता दे रहा हूँ आपको। माफ़ कीजिएगा, पेमेंट के लिए आपको एक अलग से वीडियो अपलोड कर दी जा रही है, वो वीडियो मैं कुछ दिनों में अपलोड, अभी एक घंटा में अपलोड कर दूंगा, ताकि आप पेमेंट कर लेंगे कि पेमेंट किस तरह से करना है, कहाँ से जाने के बाद में आप पेमेंट कर सकते हैं। अ, मैं आपको डिस्क्रिप्शन के नीचे में भी पेमेंट का आपको लिंक दे दूंगा कि आप उसमें जान जान सकते हैं कि पेमेंट कहाँ से आप कर सकते हैं। अ, वीडियो कैसा लगा आप बताएंगे, लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करेंगे और वीडियो में कमेंट करके ज़रूर बताइए आपको दिक्कत किस में आ रही है। बहुत बहुत धन्यवाद।